और उसके बाद क्या नतीजा हुआ कि हर एक चीज़ के लिए हम भी तरसते थे कि आ, मेरे शौहर होते तो हम उसके साथ ये घूमते फिरते वो घूमते फिरते किसी और।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो यहाँ पे पिटारा ने जो बोली है ना कि हम वहाँ पे तरसते रहे, हमने सोचा हस्बैंड होते तो हम ऐसे घूमते वैसे फिरते, इससे है ना ये बात साबित होती है कि पिटारा है ना जब सऊदी गई थी ना तो सलमा और asgar का रिश्ता देख के, मियाँ बीवी को देख के ना वो तरस रही थी, जिसके चलते उसने फिर asgar को फंसाई। और ये तरसने वाला जो इसने वर्ड बोली है ना, ये वर्ड पहले भी पता चला था कि ये जो चीज़ों को देखती है ना तो तरसने लगती है और उसको अपनाने के लिए ना ये किसी भी हद तलक के गिर जाती है। तो यहाँ पे पिटारा तूने खुद ही अपने मुंह से साबित कर दी कि तूने asgar को फंसाई थी, क्योंकि तू वहां जाके तरस रही थी घोंचू के लिए, है ना, जो कि तेरे बिल्कुल भी तेरे लिए मायने नहीं रखता है। बस वो सलमा और asgar का रिश्ता देख के तुझे लगा कि काश घोंचू भी रहता तो मैं भी दिखावे के लिए ड्रामे करती, क्योंकि हस्बैंड तो तेरा है नहीं, वो दिखावा ही तो कर रही है ना पूरी दुनिया के सामने। तो चलो अच्छी बात है, कम से कम इसने कबूल के कबूल तो कर ली कि ये वहां पे जाके ना तरस रही थी, जिसके चलते फिर इसने सलमा की जिंदगी पे डाका डाली।
मैं कसम से कह रही हूँ कि मेरा शौहर मेरे पास वापस कभी भी नहीं आता।
अच्छा, इतने पुराने मुर्दे फिर से उखाड़ी। इसने बोली कि वो लोग जो मतलब साजिद के भाई भाभी लोग हैं, वो लोग इसके कान भरते थे कौसर के, और उसके वजह से ना कौसर इसके साथ में सही नहीं थी, और इसके वजह से फिर मैंने बोली थी कि यहाँ पे आएंगी तो उनसे सारे रिश्ते नाते सब ख़त्म करके आना। और फिर इसने खुद ने ही बताई थी कि उन रिश्तों से अब हम लोग का कोई नाता नहीं है, तो अब कौसर सुधर गई है, कौसर अच्छी हो गई है, कौसर अब वैसी नहीं है जैसी पहली थी। तो फिर ये जो तू बुराई करने के लिए कौसर की बैठी है, अगर कि कौसर वैसी नहीं है और वो रिश्तों से जान छूट गई है तुम लोगों की, तो फिर अब कौन भड़का दिया कौसर को पिटारा? तू बातों को इतना घुमाई है ना ये वीडियो में, और इतने सारे कट टेक तो तूने इतने लिए इतने लिए, तेरी जबान तेरा साथ नहीं दे रही है, तेरे लफ्ज तेरा साथ नहीं दे रहे। साफ नजर आ रहा है पिटारा कि ये जो रिएक्शन वीडियो तूने बनाई है ना, इसके पीछे का जो सच है ना वो छुपाने के लिए तूने रिएक्शन वीडियो बनाई है, और इंशाअल्लाह वो भी सामने आएगा। ये जो तूने ड्रामा की है ना वीडियो बनाने का, जिस दिन तूने वीडियो ब्लॉगिंग नहीं करके वीडियो बनाई है ना, वो दिन ब्लॉगिंग क्यों नहीं की, उसका मेन रीजन वो है ब्लॉगिंग ना करना, क्योंकि कोई ना कोई राज था जो छुपाने के लिए तूने रिएक्शन वीडियो बनाई और ब्लॉगिंग नहीं की। तुझे क्या लगता है पीछे जो तू खिचड़ी बना रही है ये शोशा छोड़ देंगी तो वो जो पीछे खिचड़ी बन रही है वो पता नहीं चलेंगी? जरूर पता चलेंगी। तू जितनी शानी है ना, मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ तुझे कि तूने ये शोशा क्यों छोड़ी हुई है, और बहुत जल्दी वो सब कुछ सामने आएगा।
और इसका मानना ये है कि चैनल है ना, इसके लिए घोंचू इसके पास में वापस आ गया। कसम खानी पड़ रही है, हाय हाय पिटारा, कसम खानी पड़ रही है तुझे। ऐसे ही कसम ना जो तूने asgar को बोली थी, चलो कसम खा लेते हैं दोनों के घर बच जाएंगे, वही वाला ड्रामा। हम्म, क्या बात है। चलो कोई बात नहीं है, जो पीछे चल रहा है ना वो जरूर सामने आएगा। थोड़ा सी हिंट आ गया है मेरे पास में, बाकी का भी पता चल ही जाएगा। अच्छा, अ, इसको कसम खा के जताना पड़ रहा है कि ससुराल वाले इतने बुरे थे ना कि उन लोगों ने मना कर दिए थे कि नहीं तुम्हारा खर्चा हम उठाएंगे, हम तुम्हें देखेंगे, दो ही जने तो हो, हम लोग संभाल लेंगे, उसके पास जाने की क्या जरूरत है, रहने दो, इधर ही रहो। अच्छा पिटारा, तो एक बात बता, अगर के इतना ही घोंचू निकम्मा था और इतना ही ज्यादा वो तेरे को भूखा मारता था, तो फिर तुम लोगों को कौन संभाल रहा था? हम्म, घोंचू अगर उन लोग बोल रहे थे कि तेरे को हम लोग संभाल लेंगे, तो तेरे को और तेरे बच्चों को इतने साल जब तेरा चैनल नहीं था तब कौन संभाल रहा था? नहीं तो आके सच बता कि मेरे को रियाज, अब्बासी, फियाज, दिशान, एजाज ये लोग संभाल रहे थे। बोलती क्यों नहीं, बोलना। अगर घोंचू इतना ही निकम्मा है तो जब कौसर के आने के बाद में उन लोग संभालने को तैयार थे तो तेरे को कौन संभाल रहा था? तेरे तीन बच्चों को कौन संभाल रहा था? और तेरा चैनल ना होता तो इन लोग तेरे पास में कभी आने नहीं देते, इतने बुरे तेरे ससुराल वाले। अच्छा, इसका एक जो ट्रिक है ना वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। ये रिएक्शन उनके ऊपर कभी भी नहीं देती है जिनके चैनल है। आप लोग ये चीज के ऊपर गौर करो ना, ये राबिया कानी पे देती है, ना Dilbar Babar पे देती है, ना रुबीना पे देती है, किसी पे भी नहीं देती है ये। यहाँ तक के इसके ससुराल में सिर्फ एक ही चैनल है रूबी, अ, राबिया कानी का, उसके ऊपर तक के नहीं देती है। बाकी जिनके चैनल नहीं है, जैसे कि जाहिद हो गया या, अ, खालिद हो गया या इसका ससुर हो गया, इन लोग सबके ऊपर ना ये बराबर रिएक्शन देती है। क्यों? क्योंकि उनके चैनल नहीं है, वो लोग सच बोलेंगे नहीं, लोगों को पता चला नहीं है कि वो लोग, अ, उनके नेचर क्या है। लेकिन एक बात बता दूं कि वो दोनों है ना इससे बहुत ज़्यादा अलग लोग हैं और वो लोग इज्जत के लिए मरते हैं, खास करके खालिद आमीन इज्जत के लिए मरता है वो, और ये आए दिन उनको घसीटती है। इसने जब शादी करवाई थी ना, इसने अपनी जेठानियों के सबके मिन्नतें तरले की थी, हाथ जोड़ी थी, पैर जोड़ी थी कि नहीं आप लोग सपोर्ट करो, आप लोग जाओ उसके साथ में, निकाह में जाओ, ये करो वो करो। निकाह की बात नहीं कर रही हूँ, शादी की जो कि इसने दिखाई थी। निकाह तो इसने दो तीन महीना पहले ही करवाई थी, जो कि ये जाके मिन्नतें तरले करके रिश्ता लेके आई थी और फिर उनको इसने जबरदस्ती भेजी और पूरा इसने प्री प्लान ड्रामा गोंचू के साथ में की।
सारा कुछ की, उनको बोली कि एकदम धूमधाम से करना, ये करना, वो करना, और फिर उसको इसने कैश करवाई, वीडियो बना के और सारा कुछ करके फिर इसने कैश करवाई। इतना बड़ा ये औरत ने गेम खेली अपने ससुराल वालों के साथ और आज तलक के उनको गंदा करती है, जबकि खुद के इतने सारे यार है, उनको तो चाहिए था अगर कोई गैरतमंद आदमी रहता ना, उनका बेटा अगर उनकी सुनता, उनका भाई उनकी सुनता, कब से इसके मुंह पे कालक पोंछ के गधे पे बिठा के अपनी जिंदगी से ना लात मार के निकाल देता। लेकिन गोंचू तो गोंचू है ना, इतना कोई वो बेगैरत आदमी है, इतना कोई वो गिरा हुआ है कि पूरे खानदान को गंदा करवा रहा है, लेकिन इसके मुंह पे चपेड़ मार के इसको जिंदगी से दफा नहीं कर रहा। जबकि इसके मायके वाले हैं वो लोगों को देख लो, एक एक जने की हिस्ट्री उठा उठा के देख लो आप लोग कि क्या है उनकी हिस्ट्री। Dilbar की वॉइस आई, नैना की वॉइस आई, रुबीना की वॉइस आई, मतलब इनके खानदान में से जो इसका मायका है ना उसके खानदान में से निकल निकल के एक एक जने की वॉइस आई है इसके खिलाफ। सलमा का सच था झूठ था वो तो सारे प्रूफों के सहारे से साबित हो गया था, लेकिन फिर भी सलमा थी ना, इसकी सगी बहन थी ना, मतलब कि इसके मायके में से ही सारा कुछ हुआ है, लेकिन ये घसीटती किसको है, ससुराल वालों को। इससे पता चलता है कि ये कितनी जलकुकड़ी औरत है और ये कितनी गिरी हुई है और ये कितना जलती है अपने ससुराल वालों पे। आप लोगों को इसके ससुराल की तो हिस्ट्री नहीं पता है भाई कि औरत क्या थी, क्या की है इसने, कितना गंद की है इसने, ये क्यों जलती है अपने ससुराल वाले से, आप लोगों को पता ही नहीं है। इंशाल्लाह वो हिस्ट्री भी हम निकालेंगे। अच्छा, इसने जो बोली है कि जो इसके भाइयों ने उसका हौसला अफजाई किए थे और बोले थे तुम लोग दो लोग हो, हम लोग सारा खर्चा कर लेंगे, और धूमधाम से उन लोगों ने शादी वगैरह करवाए थे। तो एक बात बता पिटारा, वो जो asgar ने आके पचासों बार बोल के गया है, सलमा ने भी मेरे को भी बताई है और भी उसने सभी को बताई है, वाटी पे सभी को पता है कि अस्सी हजार रुपये शादी में खर्चा आए थे जो तूने सलमा asgar से उधार लेके इसकी शादी में खर्चा की थी। अगर उन लोग इतना ही सपोर्ट कर रहे थे इस गोंचू की शादी को, तो फिर उन लोग उसको पालने के लिए अगर तैयार थे तो शादी में खर्चा क्यों नहीं किए, तुझे क्यों उधारी लेनी पड़ी, तुझे क्यों कर्जा लेना पड़ा? ये इस चीज़ का जवाब भी जरूर दे देना। दूसरी बात, तूने बोली कि उस टाइम पे जो हालात थे, गोंचू ने फ़ोन बंद कर दिया था, पीने को घर में पानी तलब के नहीं था, तो गोंचू ने अगर फ़ोन बंद कर दिया था तो वो वीडियो कॉल करके जो अपनी शादी दिखा रहा था वो तेरा अब्बा था? हम्म? गोंचू ने फ़ोन कब बंद किया था? मुझे तो नहीं पता चला, क्योंकि हम लोग तो तेरे को शुरू दिन से ही फॉलो कर रहे हैं, शुरू दिन से तेरी चीज़ों के ऊपर रिएक्शन दे रहे हैं। और जिस दिन गोंचू की शादी हुई उसके दूसरे दिन गोंचू तेरे पास था, कब फ़ोन बंद किया था उसने? हाँ, तू ट्रेन में बिठा के आई, दूसरे दिन गोंचू की शादी हुई, तीसरे दिन फिर वो वापस भी आ गया और तूने बोली कि मुझे जान का खतरा है, लोग मुझे धमकियां दे रहे हैं, इसके लिए मेरे हस्बैंड को मैंने रो रो के कॉल की तो मेरे हस्बैंड वापस आ गए। तो फ़ोन कब बंद था? इतनी तो तू कोई झूठी औरत है, इतनी कोई तू लानती औरत है।
इसने दूसरे ही दिन गोंचू को बुला ली थी और दो दिन इसने वीडियो नहीं डाली थी वो टाइम पे। और इसने क्या बोली थी, दो दिन तलक के गोंचू का फ़ोन बंद था, जबकि गोंचू दो दिन पहले ही इसके घर पे आ चुका था, जिसका खुलासा भी वही टाइम पे हो चुका था गांव से। और देख लो अभी फिर से ये पुरानी बातें निकाल रही है। अब इसके सपोर्टर में से कोई ना रोए कि पुराने मुर्दे क्यों उखाड़ रहे हैं, भाई उखड़ेंगे अब तो सारे मुर्दे उखड़ेंगे। और इसने ये भी बोली है ना कि खर्च भी नहीं था इसके पास में, खर्च नहीं था, एजाज आया था तुझे भूखा मार रहा था, खर्चा नहीं दे रहा था। पिटारा तू थोड़ी सी शर्म क्यों नहीं कर लेती है, क्यों प्रूफ लगाने पे मजबूर कर रही है? जब तेरे हस्बैंड की शादी हुई थी तो एजाज वहीं पे था, तू वीडियो कॉल कर रही थी, एजाज तेरे रूम में लेटा हुआ था, आराम कर रहा था वहाँ पे, याद है कि नहीं याद है? और दूसरी बात के गोंचू वापस आने के बाद भी एजाज वहीं पे था, एजाज वहाँ पे एक हफ्ता रुका था, गोंचू को तो तूने दूसरे ही दिन बुला ली थी। क्यों बुला ली थी? तुझे डर नहीं लग रहा था, तुझे धमकियां नहीं आ रही थी, बच्चे संभालने थे क्योंकि डिस्टर्ब हो रहा था तेरे को रंगरेलियां मनाने के लिए, है ना, इसके लिए तूने गोंचू को फौरन बुला ली थी। जो दो दिन तलक के तू गायब थी ना वाईटी से, तो तू यही लिए गायब थी ताकि नजर ना आए कि गोंचू आ चुका है। तो तू पुरानी चीजें निकाल रही है ना, तो फिर ये सारी चीजें याद दिलाना मेरा फर्ज बनता है। तो ये ये भी जताना चाहती है कि मैं मेरे कमाई से घूमने फिरने गई हूँ तो भी मतलब ससुराल वालों को बर्दाश्त नहीं है। अगर घोंचू की कमाई होती तो तो फिर मेरे को बिल्कुल भी लोग बर्दाश्त नहीं करते कि गोंचू की कमाई है तो पिटारा घूमने जाए तो क्यों जाए। वाह वाह वाह, ताली बजाओ भाई, ताली बजाओ पिटारा के इस डायलॉग के ऊपर। तो एक बात बता पिटारा कि तेरे गोंचू की कमाई के ऊपर अगर उन लोगों ने नज़र रखे हुए थे, उनकी इतनी ही चलती थी कि उन लोग गोंचू की कमाई पे अगर तू घूमने फिरने जाती, अय्याशियाँ करती तो उन लोगों को एतराज़ था। तो उन लोगों को ये बात के ऊपर एतराज़ नहीं हुआ कभी भी, उन लोगों ने ये चीज़ से लिए नहीं रोके कि तू एजाज के साथ में एक रिश्ते में थी, तूने जो गुनाह की उसके साथ में मिल के, वो सब चीज़ों के लिए उन लोग कभी भी खिलाफ नहीं थे। वो चीज़ के वजह से उन लोगों ने गोंचू से तेरे को कभी भी अलग नहीं किए और पैसों के लिए उन लोग इतना जलते थे कि तेरे को अलग कर देते। और ये जो तू कमाई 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 करके हमेशा जो तू जताती है ना कि मेरी कमाई मेरी कमाई, तो एक बात याद रखना, ऊपर वाला देते के टाइम पे ना चप्पड़ फाड़ के देता है और लेने के टाइम पे चुटकियों में लेता है। तो तेरी औकात है ना, ऊपर वाला तुझे एक ना एक दिन जरूर दिखाएगा। किसी को बदनाम करके, किसी को गिरा के तू अपने आप को जो बता रही है ना, तू बोल रही है अल्लाह ताला ने मेरे लिए रास्ते खोल दिया, और तू बता रही है कि ससुराल वाले इतने ख़राब थे कि अगर मेरी कमाई नहीं होती तो घूमने फिरने नहीं देते, ये नहीं करने देते, वो नहीं करने देते। तो गोंचू जो तेरे चैनल से पहले जो गोंचू सऊदी में गया था, वहाँ पे दो दो तीन तीन ट्रिप मारता था, दिन रात काम करता था, फिर ड्राइविंग के काम के साथ साथ में चौकीदारी भी करता था, फूड पांडा करता था, और फिर वो गैर कानूनी काम भी करता था, लड़कियों को फंसा के उनसे पैसे ऐंठने का काम भी करता था। वो सारे पैसे कहाँ गए? अगर के वो पैसे उसने जमा करके रखा होता तो आज तो तेरे से ज़्यादा अच्छा घर मेरे को लगता है कौसर का रहना चाहिए था। तो वो सारे पैसे कहाँ गए? और चैनल आने से पहले क्या तू तेरे बच्चे हवा में मुंह रख के जी रहे थे? हाँ, खा रहे पी रहे नहीं थे?
हाँ, इतने महंगे महंगे जो तेरे पास में ब्रांडेड मेकअप वगैरह थे, तेरे कपड़े वगैरह थे, तेरे बच्चे पहले भी ब्रांडेड कपड़े ही पहनते थे। जब ये इस्लामाबाद मूव हो रही थी तब का एक वीडियो था जो कॉपीराइट आने की वजह से, मतलब लीगल तरीके की वजह से ना वो यूट्यूब ने उड़ा दिया था, लीगल कुछ दिख गया था उसमें तो यूट्यूब ने उड़ा दिया था। वो वीडियो के अंदर इसने साफ बताई थी अपने बच्चों के वो जो पेपर, वो जो कार्ड रहते हैं ना स्कूल के, तो अच्छी खासी जो टॉप की स्कूल थी ना कराची में, वो स्कूल के कार्ड थे वो। वो सारी स्कूल में जो तेरे बच्चे पढ़ रहे थे तो वो पैसे कहाँ से आ रहे थे पिटारा? अगर के गोंचू कमाता नहीं था और गोंचू की कमाई उन लोग अगर तेरे से रुकवाते थे कि नहीं पिटारा के पीछे मत लगाओ, पिटारा के पीछे मत लगाओ, उसके बच्चों के पीछे मत लगाओ, हम तुझे संभालेंगे, तू और कौसर इधर आ जा, हम तुझे देख लेंगे, हम तुझे संभाल लेंगे। तो वो सारी जो तेरी अय्याशियाँ हो रही थी, शुरू में तो तूने बोली कि हमने आज पहली बार बर्गर खाए, हमने पहली बार पिज्ज़ा खाए। जैसे जैसे तू फेमस होते गई फिर तू बताने लगी कि यहाँ से हम लोग है ना, जब ये छोटा था ना, अ, मुस्तफ़ा छोटा था, एक साल का था, तो यहाँ से हम लोग पिज़्ज़ा खाते थे, यहाँ से बर्गर खाते थे। फिर मुस्तफ़ा का तूने बताई कि ये रोज़ सुबह में ना नाश्ता यहाँ पे लेने आता था, चाय इससे लेने आता था, चाय तलक के तू बाहर से मंगाती थी और तू बोल रही है ससुराल वाले तेरा पैसा रोकते हैं घोंचू को बोल के। वाह पिटारा वाह, कितनी झूठी और दोगली औरत है तू।
मुझे जीने नहीं देते। मैं तो वैसे भी, वो तो दूसरी जो है ना, वो तो वैसे भी इनकी लाडली है ना। अल्लाह पाक।
अच्छा, ये जो बता रही है कि कौसर है ना वो गोंचू की लाडली है। अच्छा, ये वर्ड पता है कहाँ का है? मैं आप लोगों को ये लाडली वाला बताती हूँ। जब खालिद आमीन का और, अ, गोंचू का झगड़ा होता था ना, कोई भी इसके गंद को लेके, तो गोंचू बोलता था कि हाँ हाँ वो मेरी लाडली है, इसको बोलता था, और ये अपनी लाडली वाली बात कौसर पे रख रही है। अच्छा, यहाँ पे ये बोल रही है कि मेरे को तो जीने नहीं देते ससुराल वाले, और गोंचू मेरे तो पीछे पड़े रहते हैं, मुझे तो कसम से कसम से मेरे तो पीछे ही पड़े रहते, मेरे को नहीं जीने देते, मेरे को नहीं जीने मिलता। हाय हाय बेचारी इतना घूम फिर के, इतनी शॉपिंग करके, इतने घर गा, गाड़ी बंगला सब कुछ लेके, पति भी अपना, बच्चे भी अपने, जायदाद भी अपनी, पैसा भी अपना, सब कुछ इसका, फिर भी बेचारी को जीने नहीं देते। यहाँ तक के इसने जाके पड़ोसी के साथ में मुंह काला करके क्या कांड किए वो भी पता है आप लोगों को। उसके बावजूद वो गोंचू इसको एक लफ्ज नहीं बोला, इसके साथ निभा रहा है। जीजा वाला कांड आया फिर भी वो आदमी इसके साथ में निभा रहा है और इसको जीने ही नहीं दिया जाता। भाई इतनी ज़्यादा मजलूम औरत मैंने कहीं नहीं देखी। इतना जुलूम पिटारा तेरे ऊपर, तरस आ रहा है मुझे तो, रोना आ रहा है पिटारा, तुझे नहीं जीने देते। वो लाडली है जिसको कोने में फेंक के रखे, जिसके ना ही तो शॉपिंग की टेंशन, ना जिसके खाने पीने का टेंशन, ना जिसके बच्चे का टेंशन। डिलीवरी हुई थी तो गोंचू तेरे साथ साथ में मार्केट मार्केट घूम रहा था, ना ही तो उसको शहद चटाया, ना उसका नाम रखा, ना उसका फेस रिवील किया, कोई चीज़ उसने कौसर के लिए कभी भी नहीं किया, लेकिन फिर भी वो लाडली है, है ना पिटारा। हर दिन तेरे साथ रहता है, रात में भी तेरे पास सोता है, फिर भी वो लाडली है और तेरे को जीने नहीं देते।
आप लोगों को याद दिला दूं, जब हीरा का रिश्ता तय हुआ था, जो कि सलमा की वॉइस भी लीक हुई थी, जिसमें वो अपनी अम्मा को समझा रही थी, वो हवाले से जो वॉइस लीक हुई थी, वो सिगरेट उगरेट वाली, तो उसके पीछे कहानी क्या थी वो तो मैंने आप लोगों को लाइवों में भी बताई हूँ। तो सोचो कि ये किसी को जीने नहीं दे रही है या लोग इसको जीने नहीं दे रहे हैं। ये हीरा का रिश्ता तोड़ने के लिए वहाँ पे पहुँच गई थी, ये भी और इसकी अम्मा भी। ठीक हो गया। अभी देखो Dilbar का और उसकी वाइफ का जो भी चल रहा है, ये ना ही तो फातिमा के लिए एक लफ्ज़ बोली, ना ही उसको सिंपैथी दी। वो भी पता है लोग भी गलत है, सिंपैथी देने के लायक तो नहीं है, लेकिन फिर भी कौन किसको जीने नहीं दे रहा है वो आप लोगों को नज़र आ ही रहा है। और ये क्या बोल रही है कि मुझे जीने नहीं देते। और मेन तो वो लाडली वाली बात के ऊपर अगर बात की जाए, यहाँ पे बोल रही है कि वो लाडली है, इसको जीने नहीं देते। और एंड में जाके बता रही है कि गोचू यहाँ पे सो जाता है ना, तो मैं इतनी अच्छी हूँ ना कि मैं खुद उठा उठा के भेजती हूँ कि जाओ कौसर अकेली है उसके पास में सो जाओ। अगर कि वो लाडली है पिटारा, तो वो तो उसके पास से हटे ही ना, वो तो फिक्र से जाके उसके पास सोए, वो फिक्र से जाके खाना वाना उसके साथ खाए, वो तीनों टाइम तेरे साथ में खाना खाता है और फिर भी लाडली वो है और लोग तुझे जीने नहीं देते। हीरा का घर खराब करने की कोशिश तूने की, यहाँ पे रिएक्शन दे दे के ससुराल वालों को गालियां बदुआएं तू दिलवाती है। हाँ, तेरी बहन का घर खराब तूने की, पड़ोसी का घर खराब तूने की, मामू की लड़की का घर खराब तूने की, और लोग तुझे जीने नहीं देते। बड़ा ही मजलूम है भाई ये औरत, बहुत मजलूम है। बाकी ये बार बार घोंचू की कमाई को लेके जो इतनी बातें की है ना कि हस्बैंड के चैनल से कमाई आती है या उनके बिजनेस से कमाई आती है, हम लोग को तीन टाइम का खाना मिल जाता, आसपास की कोई भी स्कूल में मेरे बच्चे चले जाते तो ये भी बहुत बड़ी बात होती। तो पिटारा तो कितनी ज़्यादा गिरी हुई और घटिया औरत है, इतना ज़्यादा तो जो झूठ बोल रही है। अच्छा आगे मैं जो क्लिप लगाऊंगी ना वो क्लिप आप लोग देख लेना, मतलब आगे थोड़ा आगे लगाऊंगी जहाँ पे इसने बोली है ना कि मैं कौसर का खर्च उठा रही हूँ, मैं गोचू का खर्च उठा रही हूँ, वहाँ पे जो असल हकीकत है ना वो मैं आप लोगों को बताऊंगी।
कि चलो ठीक है, और अगर मेरी कमाई है तो मैंने तो फ़र्क नहीं रखा ना, किसी चीज़ में भी फ़र्क नहीं रखा, ये अपने लिए खरीद रही हूँ तो उसके लिए भी खरीद रही हूँ, उसके लिए मतलब कि मैंने।
तो सुना आप लोगों ने इसके बोलने का क्या मतलब है कि घोंचू को भी यही संभाल रही है, कौसर को भी यही संभाल रही है, इसकी कमाई है, इसकी कमाई से सारा कुछ हो रहा है। तो चलो अभी की बात नहीं करते हैं, आगे जो क्लिप लगाऊंगी वो देखना, डेट के साथ में देखना। अभी की बात नहीं करती हूँ मैं, जब चैनल नहीं था ना इनका तब की कमाई बताती हूँ गोंचू की। आप लोग खुद सुन लो, इसी की जुबानी सुन लो, ये कितनी बड़ी फ्रॉड और हराफा औरत है। और ये औरत मतलब खुद क्यों खर्चा करती है ना वो मैं आगे बताती हूँ आप लोगों को।
आज मेरे हस्बैंड ने उसे मोबाइल लेकर दिया कौसर को, कौसर काफ़ी ज़्यादा खुश थी। और दूसरी बात, मेरे हस्बैंड ने भी आज अपना फ़ोन चेंज किया, जो पहले वाला उनका फ़ोन था वो देके आज उन्होंने अपना न्यू लिया है। और ये पैसे उनको मैंने नहीं दिए क्योंकि फिर काफ़ी कमेंट मुझे आते हैं कि आपने दिए थे हस्बैंड ने। तो मेरे हस्बैंड की ज़मीनें हैं वहाँ पर पंजाब में, अगर वो काम नहीं भी करे ना तो उनकी ज़मीनें हैं, उनको काफ़ी हो जाता है कि उनको अगर काम ना भी करे तो। खैर उनको एक साल का जो मिलता है ठेके पे जो ज़मीनें दी जाती हैं, पैसे मिलते हैं, वो मिले हुए थे, जिसमें से उन्होंने कल मुझे ड्रेस लेकर दिए और आज उन्होंने अपना फ़ोन चेंज किया और कौसर को भी मोबाइल लेकर दिया। बस ये कुछ चीज़ें थी।
तो जी देख लिया आप लोगों ने ये क्लिप, जब पिटारा शुरू में मशहूर हुई थी ना तब की बात है ये, डेट के साथ में देख लो आप लोग। अब बताओ कि जब गोचू का चैनल नहीं था, अगर वो काम ना भी करता तो भी आराम से वो खर्चा चला सकता था, आराम से पैसे मिलते उसको बैठे बैठे। तो बताओ कि अब वो इसका मोहताज कैसे हो गया? हम्म, जब उसका चैनल नहीं था तब उसको अच्छे खासे ठेके के पैसे आते थे कि वो काम नहीं भी करता तो उसका घर अच्छे से चल जाता, यहाँ तक कि लोग मोबाइल वोबाइल भी खरीद सकते थे, अय्याशियाँ भी कर सकते थे। और पिटारा बोलती है कि इसका पूरा नहीं करता था, इसको खाने को पैसे नहीं रहते थे, पानी के पैसे नहीं रहते थे, जबकि उसके ठेके के भी पैसे आते थे। फिर वो इतनी सारी नौकरियाँ भी करता था, फिर पिटारा भी पार्लर का करती थी, मुंह काले करती थी, इतना सब पैसा होने के बावजूद ये औरत बोलती है कि मेरे पास में पैसे नहीं थे, जबकि इसका घर सभी ने देखे है, एक चीज़ ऐसी नहीं थी जो इसके घर में ना हो, एक मेकअप ऐसा नहीं था जो सस्ता हो। उसके बाद में आज जाके आके ये बोलना कि मैं गोंचू को भी संभाल रही हूँ, मैं कौसर को भी संभाल रही हूँ, क्या लगता है कि ये सच बोल रही है? अब ये जो बोलती है ना कि मैंने ये की, मैंने वो की, मैंने वो की, तो उसका सच ये है कि गोंचू के चैनल का पैसा इसके अकाउंट में आता है, ये जो ठेके वगैरह ये सब पैसा है वो इसके अकाउंट में आता है, जो रेंट आते हैं सब जगह के वो इसके अकाउंट में आता है। गोंचू को अगर सौ रुपया भी खर्चा करना होता है ना तो वो इससे मांगता है। इसके लिए ना ये बोलती है मैंने खर्चा की, मैं संभाल रही हूँ, मैं खर्चा उठा रही हूँ, मैं कमा रही हूँ। ये जो बोलती है ना, क्यों? क्योंकि गोंचू के हाथ में कुछ भी नहीं है, सब इसके अकाउंट में आता है। और ये जो बोलती है ना कि गोंचू अ, मेरे साथ में सही नहीं है, दोनों मियाँ बीवी एक जैसे है, एक दूसरे के साथ है, एक दूसरे के साथ में मिले हुए हैं, सारा कुछ प्री प्लान्ड होता है। उसको बताती है कि दो दिन के लिए ना कान में उंगली डाल लो, तुमको गालियाँ खिलवाने वाली हूँ, और वो कान में उंगली डाल लेता है। इतना कोई वो बेगैरत और घटिया इंसान है। अच्छा, थोड़े से पॉइंट और रह गए हैं तो एक वीडियो और आएंगी, प्लीज़ देख लेना। तो ये वाली वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी, प्रूफ कैसे लगे ज़रूर बताना। आगे जो वीडियो आएंगी उसमें भी प्रूफ लगाने वाली हूँ, तो वो वीडियो भी ज़रूर देखना। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।